जय हिंद, जय भारत। किसान साथियों, आपको मैं आज जो टमाटर की खेती है, उसके विषय में बताऊंगा कि किस समय इसे लगाना चाहिए और कि इसकी कैसे देखरेख करनी चाहिए जिससे आपकी पैदावार अच्छी हो। तो जो किसान भाई हमारे चैनल पर नए हो तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें और पास वाली घंटी को प्रेस ज़रूर कर लें, ताकि कोई भी किसान संबंधित खेती नॉलेज जानकारी सबसे पहले हमारे किसान मित्रों तक पहुँचे। किसान मित्रों, मैं बैठा हूँ एक टमाटर के खेत में, तो यहाँ पे आप लोगों को मैं बताऊँगा कि एक हमारे किसान भाई जो हैं वो भी आप लोग को बताएंगे कि किस समय मैंने इस टमाटर की खेती की थी और कितनी अच्छी पैदावार हो रही है और इसकी देख रेख के लिए क्या-क्या करना पड़ता है और क्या-क्या दवाइयों का इन्होंने प्रयोग किया है। चलिए मैं आप लोगों को फ़िलहाल दिखा देता हूं कि किस प्रकार इस समय हमारी टमाटर की खेती है। आप ज़रा कैमरा हमारे किसान भाइयों तक दिखाने का कोशिश करें कि किस प्रकार से हमारी टमाटर की खेती है।
तुम गलत जगह बैठी है जगह हुआ बैठे।
किसान भाइयों, यहाँ पे हमारा जो टमाटर का पौधा है वो कितना स्वस्थ आपको इस समय दिख रहा है, क्योंकि इसमें रोग लगे लग चुके थे तो इसका निवारण भी इन्होंने कर दिया है। तो आपको मैं उनसे मिलवाता हूं और आपको दवाई के बारे में भी बताऊंगा और दिखाऊंगा भी कि अपने टमाटर की फसल में इस दवाई का प्रयोग कर लें, जो आपका पौधा ख़राब हो रहा हो तो नहीं ख़राब होगा। और जिस प्रकार से इस समय उत्पादन देखने को मिल रहा है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे टमाटर ही टमाटर नज़र आ रहे हैं। काफ़ी अच्छी इसकी खेती करने से भी आपको फ़ायदा मिलेगा। किसान भाइयों, आप लोगों को हम अपने किसान भाई से मिलवाने जा रहा हूं जो इन्होंने खेत टमाटर की खेती कर रखी है। सबसे पहले अपना नाम बताएं।
विनोद।
विनोद जी, आपने ये कब टमाटर की खेती की थी?
तीन महीना हो गया।
तीन महीने हो गए। तीन महीने हो गए तो आपका टमाटर किस पोजीशन पे है?
ठीक है।
कोई कीड़ा रोग लग गया था जिससे आपका टमाटर का पौधा बहुत झुलसा ऐसा नज़र आ रहा है?
हम्म हम पैंतालीस डरते थे।
पहले ही हम पैंतालीस लगा रहे थे, अब इसमें क्या डाला है?
अब ज़्यादा रही है पूरी।
अब इसमें कौन सा टॉनिक आपने डाला है? ये जीव रस।
जीव रस।
ये किस लिए आता है?
फूल वूल लिए।
फूल या झड़ रहा हो तब इसका आप प्रयोग कर सकते हैं।
हम्म।
नीचे डाली थी खाद यूरिया डीएपी।
हम्म।
अगर आपके जैसे पौधे में सूंडी वगैरह लग रही हो तो आपने किस चीज़ का प्रयोग किया था? तो इसके लिए आपने जीव रस का इस्तेमाल किया है।
हाँ।
चलिए किसान मित्रों, आप लोगों को बताता हूँ उन टॉनिकों को भी के बारे में जो हमारे किसान भाई ने इस टमाटर के बगीचे या खेत समझ लीजिए खेत में इस्तेमाल किए हैं।
किसान मित्रों, यहाँ पे मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि जो पहले के फूल थे, वो इस प्रकार से बिल्कुल टूट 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 कर नीचे गिर रहे थे।
बतिया चालू है।
अब जो नया फूल तैयार होके उभर रहा है, जब ये इन्होंने दवाई का इस्तेमाल किया है तो इस पोजीशन पे है। तो आज हमारे टमाटर की पोजीशन इस प्रकार से है। बहुत ही अच्छा टमाटर लगा हुआ है पौधे में हमारे। लगभग एक पौधे में दो ढाई सौ टमाटर का उत्पादन देखने को मिल रहा है। और हम किसान मित्रों, हमारे किसान भाई ने बताया कि एक पौधे की क्षमता 25 किलो की है, शुरू से शुरू से लास्ट तक। आपको एक पौधे से 25 किलो टमाटर का उत्पादन ये प्राप्त कर चुके हैं। और जो दवाइयों के विषय में मैं बताना चाह रहा था तो ये जो जीवरस जीवरस ह्यूमिक एसिड बारह percent W W bio product. किसान साथियों, ये बहुत ही अच्छा टॉनिक है और ये हमारे फूल बत्तियों जो जड़ रही हो तो इनकी रोकथाम पूर्ण रूप से करता है और नए सिरे से फूल और फलों का विकास करता है। ये जीवरस आपको मार्केट से साढ़े चार सौ रुपये में पाँच सौ एम एल की बोतल में मिल जाएगा। इसका प्रयोग आप टमाटर की फ़सल पे कर सकते हैं। किसान भाइयों, जो जड़ों में रोग लग जाता है तो उसके लिए मैं आप लोगों को बताता हूँ कि अगर कोई भी फंगीसाइड नीचे जड़ों में हमारे लग जाता है और जड़ों को खा रहा होता है तो उसके लिए आपको क्या करना है कि जिजमो जिजमो प्लस जिजमो प्लस थाइमोथोमेक्स आपको इसमें तीस प्रतिशत एफ़ एस जो कि फंगीसाइड होता है, आपके टमाटर के पौधे की जड़ों में कोई भी रोग और जो सड़ुआ, सड़न रोग आपकी जड़ों के, जड़ों में नहीं लगने देगा। तो ये थी जानकारी दो दवाइयों के विषय में जो आपके पौधे को स्वस्थ रखे और फलों और फूलों का अच्छा सा विकास करे। किसान भाइयों, मल्टीप्लेक्स जीवरस, इसमें आपको मैं दिखा सकता हूँ कि जो nitrogen, phosphorus, sulphur, calcium, magnesium, copper, zinc and other micronutrients इस मल्टीप्लेक्स जीवरस में उपलब्ध हैं। तो सभी पोषक तत्व जीवरस में है तो हमारे पौधे को इतनी क्षमता देते हैं कि पौधा 25 के बजाय 30 किलो लगना तो बनता ही है टमाटर की फ़सल में। किसान भाइयों, ये थी जानकारी टमाटर की फ़सल में, फ़सल के ऊपर कि आप टमाटर की फ़सल करिए जिससे आपको लाखों रुपए इनकम हो। तो ये थी थोड़ी सी जानकारी किसान मित्रों, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, लाइक के साथ कमेंट करना हमारे किसान भाइयों को ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद।